माता श्री राज राजेश्परी देवी का जन्व 6 अप्रेल को देव भूमी उत्तरा खंड के हिमाले की सुरम्मे घाटियों की बीच एक गाउ में हुआ देविय विधान के अनुसार सद्गुरु देव श्री हंस्ची महराज के साथ उनका पाणी ग्रहन संस्कार हुआ श्री हंस्ची महराज के गहन योग साधना, तपस्या, त्याग, मानव प्रेम और जीव दया से ओत प्रोत कार्यों में संपून रूप से सहयोग करते हुए श्री मा ने स्वैम आत्मज्यान की उच्चतम ध्यान साधना में उत्कृष्ट अवस्था प्राप्त कर देश विदेशों के जनजन में आत्मज्यान का प्रचार किया माता राज राजेश्वरी जी ने अपने संपूर्ण जीवन को लोक कल्यान, परोपकार और जन साधारण की सेवा में लगाया उन्होंने समाज में फैली कुरीदियां जैसे अशिक्षा, नारी का अपमान वैशोशन, जातिगत भेदभाव, व्यक्ति व्यक्ति में वैर, समाज में असहिश्नुता, दुर्भावना पूर्ण कट्टरता और समाज में फैली असमानता आदी को जड़ से उखाड फैकने माता जी ने सभी धर्मों में समाहित सत्य और प्रेम के मानव कल्यानकारी विचारों के प्रती सम्मान की भावना रखते हुए पूरे विशु के धर्मों, पंथों और संपरदायों में सत्भाव और आदर का संदेश दिया, तथा सभी धर्मों में संभाव की शिक्षा को ही देश और दुनिया की प्रगती में सहायक बताया श्री माताजी ने अपने जीवनकाल में श्री प्रेम नगर आश्रम तथा देश के सुदूर इलाकों में भी अनेक आश्रमों का निर्मान कराया जिससे समाज के प्रतेक वर्ग का व्यक्ति, आत्म ज्यान, प्रभु भक्ति और धर्म के मर्म को समझ सके। श्री माताजी की प्रेड़ना से सद्गुरुदेव श्री सत्बाल जी महराज आज भी माताजी की मानव कल्यान कारी और राष्ट्र हितकारी शिक्षाओं का अक्षर शह पालन करते हुए मानव उत्थान सेवा समीति के माध्यम से अन्वरत, समाज सेवा तथा आध्यात्मिक प्रचार का कार्य कर रहे हैं। उनके द्वारा दिखाए गए मार्क पर चल कर भ्रिकुटी में ध्यान और श्वासों में सित्प्रभु के पावन नाम का सुमिरण करके पूरे विश्व में लाखों साधक, भक्त जन और हजारों साधू संत महात्मागंड अपने जीवन को सु संपून मानवता को पुत्रवत सनेह और प्रेम किया हो तथा जिसका हुरदय संपून जीवों के दुखों से द्रवित होकर उनके दुखों का हर संभव निवारन करने में तत्पर रहता हो। जो मा आतम साक्षातकार को ही आतम कल्यान का पत बताकर साधकों को उनके हुरद हिर्दे से अपने श्रद्धा सुमन्द अर्पित करते हैं